सौ में नब्बे शोषित है, शोषितों ने ललकारा है, धन धरती राजपाट में नब्बे भाग हमारा है। ये नारा, ये स्लोगन बिहार के लेनिन या कहें कि भारत के लेनिन कहे जाने वाले बाबू जगदेव प्रसाद ने दिया था और शोषितों की आवाज़ को बुलंद किया था। इस पूरे मामले पर आपको हम आगे बताएं उससे पहले नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar और मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। ये पूरा मामला उस समय का है जब समाज में जातीय समीकरण का जो ताना बाना था वो एक तरफा चल रहा था, या कहें कि जातीय समाज के ताना बाना में बहुत बड़ा झोल था और ये नारा दिया गया था बिहार से और वो नारा बाबू जगदेव प्रसाद जो मैंने आपको पढ़कर सुनाया है, और वही नारे से समाज के ताने बाने को कैसे विकसित किया जाए, कैसे समाज के ताने बाने में बराबरी का हक मिल जाए, हिस्सेदारी मिल जाए, इसको लेकर लगातार देश और राज्य में सियासत होते रहा। लेकिन मौजूदा समय में बिहार में जातीय गणना के आंकड़े सामने आ गए हैं और उस आंकड़े के हिसाब से पूरे बिहार में कौन कितने जात के हिस्सेदारी रखते हैं, किनके कितनी भागीदारी है, इसको लेकर अब लगातार सवाल और सियासत शुरू हो गया है। इसी बीच बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के संरक्षक jitan ram manjhi ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर आकर उन्होंने लिखा है कि nitish kumar को अपने मंत्रिमंडल को जल्द से जल्द बर्खास्त कर देना चाहिए। अब दरी बिछाने का समय चला गया, अब भागीदारी मिलने की बात है, भागीदारी लेने की बात है। तो आप समझिए, वही भागीदारी को लेकर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री jitan ram manjhi ने nitish kumar से साफ-साफ कह दिया है कि कैबिनेट को बर्खास्त कर दीजिए और जिनकी जितनी भागीदारी है, हिस्सेदारी है, उसके हिसाब से फिर कैबिनेट का विस्तार किया जाए, यानी कि नया कैबिनेट का निर्माण किया जाए, ताकि समाज में जो हिस्सेदारी की और भागीदारी की बात हो रही है उसको एक बराबर या कहें कि बराबरी का हक मिल सके। आप खुद देखिए एक्स प्लेटफॉर्म पे किस तरीके से बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री jitan ram manjhi ने पोस्ट किया और साफ-साफ उन्होंने लिखा है और कहा है कि अब दरी बिछाने का समय चला गया, अब तो भागीदारी की बात होनी चाहिए, अब भागीदारी की बात की भी जानी चाहिए और भागीदारी की बात अब की भी जाएगी, जैसा कि jitan ram manjhi ने अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आकर इस बात को रखा है। तो आप समझिए, बाबू जगदेव प्रसाद का ये नारा जब उन्होंने 70 से 80 के दशक में दिया था, उसके बाद आज का दशक जो कि इक्कीसवीं सदी में हम लोग जी रहे हैं और 2023 साल है, और उस समय शायद अब जो है अपने कामयाबी की ओर अग्रसर होने वाला है, या कहें कि अपने कामयाबी की ओर बढ़ सकता है, या समाज में इसको धीरे-धीरे सबको मौका, सबको काम, सबको सम्मान की सलाहियत पर या आधार पर मिल सकता है, ऐसा भी कहा जा सकता है। तो अब जिस तरीके से आंकड़े सामने आए हैं, अब बिहार के मुख्यमंत्री, मंत्री या जितने भी भागीदारी की बात है, अब उसकी चर्चाएं और सियासत भी होगी। खास करके मौजूदा समय में जिस तरीके से लोकसभा चुनाव 2024 है, उसको लेकर भी अब सभी राजनीतिक दलों की तरफ से इस बात की चर्चा भी जरूर होगी। फिलहाल आपने jitan ram manjhi के इस एक्स पर किए गए विचार और जो तत्व है उसके पढ़ा है, आपने खुद अपने नज़रों से देखा भी है। आप अपनी राय क्या रखते हैं jitan ram manjhi के इस बयान के बारे में? क्या सचमुच में nitish kumar को कैबिनेट को बर्खास्त कर देना चाहिए? जो भागीदारी और हिस्सेदारी की बात है, जातीय गणना के आंकड़े के हिसाब से मिलना चाहिए। आप हमें ज़रूर अपनी राय पहुंचाइए। तब तक के लिए बने रहिए Live Bihar के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।